Asalam_o_Alikum friends, welcome to my channel Monum's World. मैं हाजिर हुआ हूँ एक नई video के साथ। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं story सीरीज। तो फ्रेंड्स, आप एक्साइटेड हैं कि नहीं? तो आज जो मैं आपको story सुनाने लगा हूँ उसका नाम है Hansel and Gretel. एक दफ़ा का जिक्र है, दो बच्चे थे। उन दोनों बच्चों का नाम Hansel और Gretel था। Hansel लड़का था और Gretel लड़की थी। उनका घर वुड्स के पास था, तो उनको वुड्स में जाने का बहुत शौक था, प्लेइंग करने का बहुत शौक था। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब करें, फिर बाकी के video देखें। एक रात Hansel and Gretel ने अपना रास्ता खो दिया, तो वो बहुत खौफजदा थे। हर तरफ अंधेरा था। वो डर कर एक दरख्त के नीचे सो गए। अगली सुबह उन्होंने अपना घर तलाश करने की कोशिश की, पर उन्हें घर नहीं मिला। उनको एक बहुत ही स्ट्रेंज घर मिला जो बहुत ही प्यारा था। घर तो बहुत ही मज़े का था। आपको पता है वो किससे बना हुआ था? Lollipops, cream, biscuit, chocolate and sweets. मुझे ये चीज़ें बहुत पसंद है, यम्मी। एक बुढ़िया ने दरवाज़ा खोला और मुस्कुरा कर बोला, बच्चों अंदर आ जाओ। बेचारे बच्चे। फ्रेंड्स, वो औरत दिखने में तो अच्छी और रहमदिल लगती थी, लेकिन वो असली में एक चुड़ैल थी, चुड़ैल। उस चुड़ैल ने Hansel को जल्दी से एक रूम में बंद कर दिया और Gretel से कहा, तुम काम करोगी। और काम इतने सारे थे, झाड़ू लगाना, डस्टिंग करना, कपड़े धोना और डिश वॉश करना, कपड़े इस्त्री करना, खाना बनाना और जूते पॉलिश करना, पोछा लगाना, बेड सही करना और कपड़े सीना। एक दिन Gretel किचन में थी, उसको एक आइडिया आया। उसने विच को बुलाया और कहा, आपको पता है ये ओवन कैसे चलता है?
और उसने विच को ओवन में धक्का दे दिया। जल्दी से ग्रेटल Hansel के पास गई और रूम का ताला खोला और कहा कि विच ओवन में है। Hansel अब आज़ाद हो गया था तो Hansel ने बोला, शाबाश Gretel. Hansel and Gretel जंगल में भाग गए। अब मॉर्निंग थी, इसलिए वो बिल्कुल भी खौफजदा नहीं थे। जंगल में बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स थे। Squirrel, fawn, rabbit, tortoise, butterflies and birds. अचानक से Hansel ने कहा, वो देखो Hansel, हमारा घर, और वो अपने घर में भाग गए। घर जाकर उन्होंने अपने पेरेंट्स को हग कर लिया। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की story. इस story से हमें क्या सबक मिला? All that glitter is not gold. इसका मतलब क्या है? जो चीजें दिखने में अच्छी नजर आ रही होती, जरूरी नहीं है कि वो असली में भी अच्छी हो। प्यारे बच्चों, हमें कभी भी ऐसी ऑफर एक्सेप्ट नहीं करनी चाहिए। पेरेंट्स के बगैर कभी किसी के घर नहीं जाना चाहिए, जैसे Hansel और Gretel ने किया। हमें किसी अननोन बंदे से कोई चीज़ लेकर नहीं खानी चाहिए, चाहे कितनी भी अच्छी क्यों ना हो। ये थी आज की video. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई story के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Share and like to. अल्लाह हाफिज़।